हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? तो आज हम लोग लेकर आए हैं आपके लिए कंप्लीट चैप्टर सीरीज में एक नया chapter that is known as ionic equilibrium. Last time हमने केमिकल इक्विलिब्रियम पढ़ा था सर, और वहाँ से ही उसी का कंटिन्यूएशन, और यहाँ पे आयंस की बात करेंगे, वही सेम चीजें, बस यहाँ आयंस की गेम को देखेंगे और केमिकल इक्विलिब्रियम के बड़े भाई को ionic equilibrium को आज हम लोग फेस करेंगे। पता है ये चैप्टर इलेवेंथ क्लास में जब हम लोग पढ़ते हैं तो हम लोग डर डर के पढ़ रहे होते हैं या छोड़ देते हैं, लेकिन इस चैप्टर के क्वेश्चंस जो होते हैं ना बहुत ही सिंपल से पूछे जाते हैं। रीजन कि लोगों के मन में डर पहले से ही है, इसलिए क्वेश्चन डर के लोग अटेम्प्ट ही नहीं करते कि अरे ionic equilibrium का छोड़ दो भाई। इसके क्वेश्चन डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड पूछे जाते हैं और आज हम लोग वो सारे फॉर्मूलाज देखेंगे, आज हम वो सारी चीजें देखेंगे जिससे एग्जाम के लास्ट के फाइव इयर्स के क्वेश्चंस और अगले आने वाले होता है ना, एक सर पी वाई क्यूज होते हैं, एक सर है यहाँ पर शंकर राठौर सर, वो ये बोलते हैं कि एक तो पी वाई क्यूज होते हैं और एक होते हैं एफ वाई क्यूज। सर आप ना इसको करने के बाद पहले तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर लो और उसके बाद फ्यूचर ईयर क्वेश्चंस जो आने वाले हैं एफ वाई क्यूज भी, मतलब फ्यूचर में आने वाले क्वेश्चंस भी आप आसानी से कर सकते हो। बस करना क्या है, चैप्टर के फॉर्मूलाज को बार बार रिवाइज करना है, because यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट के ऊपर ही बहुत सारी चीजें ऐड होती हैं। इसी एसिड और बेस के ऊपर ना पूरे चैप्टर को निकाला जाता है और उसी के चक्कर में हम सब लोग परेशान भी होते हैं। तो चलो ये चैप्टर अपना स्टार्ट करते हैं। इस चैप्टर में देखोगे तो हमारे पास टोटल इस चैप्टर में मेजर फाइव टॉपिक्स हैं। अगर इस चैप्टर को डिवाइड किया जाए तो फाइव टॉपिक्स में डिवाइड करेंगे। Acid base theory, pH scale and calculation, buffer solution, salt hydrolysis and the last one solubility product. Sir ये पांच टॉपिक्स मेजर टॉपिक्स के बीच में क्वेश्चंस होते हैं। जैसे इस साल का क्वेश्चन देखोगे तो पीएच स्केल और उसकी कैलकुलेशन, मतलब वीक एसिड वीक बेस से आया हुआ क्वेश्चन था, और एक क्वेश्चन बफर सॉल्यूशन का क्वेश्चन। तो सर ये दो कॉन्सेप्ट ये थे। अगर सर आप देखेंगे तो इन्हीं पांच में से कोई एक चीज आनी पक्का। तो सर अब ये टॉपिक शुरू करते हैं। इस टॉपिक की कहानी शुरू करने से पहले सर ionic equilibrium आखिर केमिकल इक्विलिब्रियम से डिफरेंट क्यों है ये जानना जरूरी है। सर केमिकल इक्विलिब्रियम में जो पढ़ा क्या आयनिक में वैलिड होगा या नहीं, वो सब कुछ वैलिड होगा। अगर आपने केमिकल इक्विलिब्रियम नहीं देखा बेटा तो प्लीज जाके वो वीडियो देखो, फिर यहाँ पे आओ, क्योंकि केमिकल इक्विलिब्रियम में जो पढ़ा है वो सेम चीजें इधर होंगी, बस यहाँ पे क्या होंगे सर, वहां नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए पढ़ा था इक्विलिब्रियम, आज यहाँ इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए इक्विलिब्रियम पढ़ेंगे। और what is electrolyte sir? Electrolytes Faraday ने दो टाइप के सब्सटेंसेस बताए थे। फैराडे ने ये बोला था कि इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं जो डिसोसिएट या एसोसिएट करते हैं सॉल्यूशन में, और सर एक होते हैं नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स जो डिसोसिएट या एसोसिएट नहीं करते हैं सॉल्यूशन के अंदर। अब इलेक्ट्रोलाइट्स दो टाइप के हो जाएंगे, स्ट्रॉन्ग और वीक। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए हम लोग क्या करते हैं कि सर हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन, और वीक इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए sir less than hundred percent dissociation. और वहीं पे कॉन्सेप्ट आता है अल्फा का। अल्फा का जो कॉन्सेप्ट आता है वो उसी वीक इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए डिफाइंड होता है। और तुम्हें एक बात बताऊं, एक सबसे सबसे सिंपल सी बात, ionic equilibrium में उसी के मजे लिए जाते हैं जो वीकर पार्ट होता है। जैसे तुम भी सर, सीधी सी बात है, अगर ये चैप्टर नहीं, थोड़ा सा इजी सा पोर्शन है, लेकिन अगर आप इस चैप्टर में वीक हो ना तो आप एग्जाम हॉल में देखते ही डरना शुरू कर दोगे। और ionic equilibrium अगर आपको नहीं आता तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री नहीं आएगा, उधर भी आपको दिक्कत आने वाली है, because सब कुछ रिलेटेड है। थर्मोडायनेमिक्स के बाद इक्विलिब्रियम रिलेटेड है, केमिकल इक्विलिब्रियम में केमिकल से आयनिक रिलेटेड है, आयनिक से फिर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री रिलेटेड है। सब चीज़ें एक दूसरे से मिक्स चल रही होंगी, चीज़ों को देखना शुरू कर पक्का। तो हम अपना पहला टॉपिक स्टार्ट करते हैं, that is what acid base theory. Actually acid base theory ये हमारे इलेक्ट्रोलाइट्स है जिनको हमें पढ़ना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग एसिड बेस थ्योरी से स्टार्ट करते हैं। अब अगर मैं पूछूं एसिड्स और बेसिस के बारे में, तो एसिड्स और बेसिस के बारे में बहुत सारे लोग बहुत अलग-अलग तरीके से बता सकते हैं। अगर मैं बात करूं एसिड और बेस के बारे में, तो एसिड्स किसको बोलते हैं और बेसिस किसको बोलते हैं, ये देखो। सबसे पहले किसको एसिड बोलते हैं? सबसे पहला बंदा जिसने एसिड के बारे में बात करी थी वो क्या था, उसका नाम था आर्हेनियस। आर्हेनियस ने क्या बोला, आर्हेनियस कॉन्सेप्ट दिया, आर्हेनियस ने अपना कॉन्सेप्ट दिया। एसिड कौन होता है? जो H plus देता है, जो क्या करता है, गिव्स H plus ion, जो पानी में जाएगा तो H plus ion देता है on dissolution. H plus ion क्या प्रोड्यूस करेगा, डिसोल्यूशन पे H plus ion produce करेगा। इसी भाई साहब के नाम पे सर इन्होंने बेस को भी डिफाइन किया। बेस को बोला कि सर जो आदमी OH माइनस देता है, OH माइनस आयन जो देता है in on dissolution, OH minus ion on dissolution जो पास करता है उसी को क्या बोल देते हैं, बेस बोल देते हैं। तो आर्हेनियस ने ये बोला, लोगों ने बोला बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अब सर आर्हेनियस ने ये कॉन्सेप्ट दिया, लोगों को देखो साइंस में क्या है, हर एक टाइम उंगली करनी है, कुछ ना कुछ तो बोलना ही बोलना है। अब इसी चक्कर में आर्हेनियस को उंगली की गई। उन्होंने बोला सर एक बात बताओ, अगर आपसे बोला जाए कि सर जो H plus नहीं देता वो क्या एसिड या बेस नहीं है क्या, तो यहाँ पे आर्हेनियस फंस गए और यहाँ पे ब्रॉन्स्टेड लॉरी कॉन्सेप्ट आ गया। ब्रॉन्स्टेड लॉरी कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि सर एसिड क्या होते हैं, एसिड अभी भी क्या बोला गया सर, जो H plus ion देते हैं, जो H plus ion देते हैं, H plus या इसी को हम बोलते हैं प्रोटॉन डोनर। सर जो H plus ion देते हैं, ये H plus ion जो दे रहे होते हैं। बेसिस क्या होते हैं, जो H plus ion accept करते हैं, which accept H plus ion, जो एक्सेप्ट करते हैं H plus ion को, मतलब प्रोटॉन एक्सेप्टर को हम लोग क्या बोल देते हैं, प्रोटॉन एक्सेप्टर को हम लोग क्या बोल देते हैं, H plus ion acceptor को क्या बोल देते हैं, बेस बोल देते हैं। लेकिन किसके हिसाब से सर, ये किसके हिसाब से बोलते हैं, ब्रॉन्स्टेड लॉरी के हिसाब से। तो ब्रॉन्स्टेड लॉरी ने ये बोल दिया। फिर किसने बोला कि सर एक बात बताओ, और भी तो कोई हो सकता है, सिर्फ और सिर्फ H plus और OH माइनस थोड़ा ना डिसाइड करेगा। तो एक आए भाई साहब लुइस भाई साहब, ये हमारे केमिकल बॉन्डिंग में भी थे। लुइस भाई साहब आए, इन्होंने बोला सुनो ना भाई, ये काम करते हैं, H plus ion देने वाले को तो एसिड आप दो बार बोल चुके हो, बेस वाले का तीन डेफिनेशन बोल चुके हो, दूसरा डेफिनेशन बोल चुके हो, ये बोला कि जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, इलेक्ट्रॉन जो एक्सेप्टर होगा, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर को हम लोग क्या बोल देंगे, एसिड बोल देंगे, लुईस एसिड। और जो इलेक्ट्रॉन डोनर होगा वो क्या कहेगा, वो क्या कहलाएगा, लुईस बेस कहलाएगा। तो एसिड और बेस की बेसिक डेफिनेशन तीन आएंगी मेरे पास, Arrhenius concept, Bronsted Lowry concept, three में लुईस कॉन्सेप्ट। एक इलेक्ट्रॉन के रेस्पेक्ट में बात कर रहा है, एक एच प्लस के रेस्पेक्ट में बात कर रहा है, एक एच प्लस एक्सेप्टर, एक एच प्लस डोनर। सर इन दोनों के केस में लुईस एसिड और लुईस बेस में कुछ कंडीशंस हैं। इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर कौन होगा, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर कौन होगा, जिसके पास इनकम्प्लीट ऑक्टेट हो, जिसके पास इनकम्प्लीट ऑक्टेट हो, जिसके पास इनकम्प्लीट ऑक्टेट हो विथ वैकेंट ऑर्बिटल। सर उसके पास क्या होना चाहिए, वैकेंट ऑर्बिटल भी होना चाहिए, incomplete octet with vacant orbitals होना चाहिए। सर इलेक्ट्रॉन डोनर कौन होता है, सर जिसका कंप्लीट ऑक्टेट हो, जिसका कंप्लीट ऑक्टेट हो with complete octet with lone pair होना चाहिए। तो सर इसकी कंडीशन याद रखिएगा, लुईस के हिसाब से इलेक्ट्रॉन डोनर कौन था, सर लुईस के हिसाब से बेस कौन था जिसका ऑक्टेट कंप्लीट है with lone pair. Sir Arrhenius के हिसाब से एच प्लस देने वाला एसिड, ओ एच माइनस देने वाला बेस, और ब्रॉन्स्टेड लॉरी के हिसाब से एच प्लस डोनर अपने पास एसिड और एच प्लस एक्सेप्टर क्या हो जाएगा, बेस। ब्रॉन्स्टेड लॉरी का एक कॉन्सेप्ट बहुत फेमस हुआ कि कोई भी एसिड है, अगर एसिड है तो वो H plus दे देगा, जब वो H plus लूज कर देगा तो वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, उसको हम लोग बोल देते हैं कॉन्जुगेट बेस। ये क्या बोल देते हैं हम लोग, कॉन्जुगेट बेस। बार बार लिखना है तो इसलिए हम इसको शॉर्टकट में सीबी लिख देंगे। याद रखिएगा अगर एसिड स्ट्रांग होता है तो सर उसका कॉन्जुगेट वीक के बेस क्या बनेगा, वीक बन जाएगा। अगर एसिड वीक होता है तो उसका कॉन्जुगेट बेस क्या बन जाएगा, स्ट्रांग बन जाएगा। तो सर ये बेसिक चीज याद रखिए। सर आर्हेनियस ने बोला, आर्हेनियस ने बोला एसिड जो H plus देता हो, सेम चीज किसने बोली सर, सेम चीज किसने बोली सर, ब्रॉन्स्टेड नहीं बोला, लेकिन ब्रॉन्स्टेड ने बोला एसिड अगर H plus दे देगा तो वो कंजुगेट बेस में कन्वर्ट हो जाएगा, कोई भी एसिड क्यों ना हो। सर सिमिलरली अगर कोई बेस के बारे में बात करे तो बेस के बारे में क्या बोलेगा, तो सर देखना ध्यान से, बेस के बारे में क्या बोलेगा, माइनस एच प्लस नहीं, यहाँ पे एच प्लस एक्सेप्टर, और ये क्या कन्वर्ट हो जाता है, कॉन्जुगेट एसिड कन्वर्ट हो जाता है। ये क्या हो जाता है, कॉन्जुगेट एसिड कन्वर्ट हो जाता है। बेस किस में कन्वर्ट हो जाता है, कॉन्जुगेट एसिड में। इसको हम लोग शॉर्टकट में बार बार क्या लिखेंगे, सी ए लिखेंगे। सर ये क्या है, स्ट्रॉन्ग बेस है, स्ट्रॉन्ग बेस है, ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, इसका वीक में, और ये अगर वीक है तो सर किस में कन्वर्ट हो जाएगा, स्ट्रॉन्ग में। सर याद रखिएगा अगर वीक एसिड का conjugate base strong, strong base का conjugate base, conjugate acid weak, बस। तो इस तरह छोटी छोटी चीजें, ये ब्रॉन्स्टेड लॉरी कॉन्सेप्ट था, ब्रॉन्स्टेड ने ये सारी बातें बोली। कोई भी है, जैसे मान लो ना अपने पास पानी है, अगर वो एसिड की तरह बिहेव करेगा तो वो क्या करेगा, H प्लस देगा तो क्या हो जाएगा, H प्लस देगा तो क्या बन जाएगा, OH माइनस, और इसी को हम लोग क्या बोल देंगे, उसका कंजुगेट बेस। लेकिन अगर वही पानी बेस की तरह बिहेव करेगा, अगर वही पानी बेस की तरह बिहेव करेगा तो H प्लस एक्सेप्ट करेगा और इसी को क्या बोल देंगे हम लोग, एच थ्री ओ प्लस बोल देंगे, पक्का। तो सर ये बेस है, इसका क्या बन जाएगा, कंजुगेट एसिड। ऐसी ऐसी चीजें चल रही होंगी। ये तीनों एसिड बेस के कॉन्सेप्ट देख लो। फिर आता है कि सर, सर H प्लस वाटर के साथ अटैच होगा तो इसको हम लोग बोल देते हैं क्या, H three O plus, hydronium ion बोलना शुरू करते हैं। अब एक ही पानी का मॉलिक्यूल थोड़ी ना होगा, तो ऑब्वियस इसमें और पानी भी ऐड कर सकते हो, और पानी ऐड करोगे तो सर फॉर्मूला क्या हो जाएगा, H five O two plus. Exam में ये क्वेश्चन आ जाता है कौन कौन सा एग्जिस्ट करेगा, कौन कौन सा एग्जिस्ट नहीं करेगा, किस टाइप का हाइड्रोनियम आयन एग्जिस्ट करेगा और किस टाइप का नहीं करने वाला है। तो इसके लिए ये क्वेश्चन देख लीजिएगा। ये सर क्वेश्चन अपने पास, ये हाइड्रोनियम आयन, ऐसे पानी ऐड होता चला जाएगा, एक पानी ऐड हुआ एच प्लस के साथ, क्या बना, हाइड्रोनियम, फिर उसके अंदर, फिर उसके अंदर, फिर उसके अंदर, ऐसे ऐड होता चला जाएगा। किसने बोला सर OH माइनस के साथ? यस, OH माइनस के साथ भी सेम सीरीज आप बना सकते हो। OH माइनस को पानी के साथ ऐड करोगे सर ये क्या बन जाता है, H three O two minus. Question ये सब पूछा जाएगा कौन एग्जिस्ट करता है कौन एग्जिस्ट नहीं करता है, तो सर उसके लिए ध्यान रखिएगा। सर क्या हो जाएगा, माइनस, फिर क्या हो जाएगा अपने पास, फिर से पानी ऐड कर दिया, क्या हो जाएगा, H seven O four minus. ऐसे करके लंबी चौड़ी सीरीज बनाते जाओ। ये हाइड्रोनियम की सीरीज हो गई और ये हाइड्रोक्साइड की सीरीज हो गई, तो ये सब चीज़ें हो जाएंगी। तो Arrhenius acid, Arrhenius base, acid Lewis acid, Lewis base, तो अपने पास आ, क्या बोलते हैं, Bronsted Lowry acid, Bronsted Lowry base, ये कॉन्सेप्ट हो गया। फिर किसने बोला एक काम करते हैं सब, अब ना एसिड बेस में sir acid base, weak acid और वीक बेस, मतलब एसिड भी दो टाइप के, ध्यान से देखना अपने पास, एसिड भी दो टाइप के होंगे सर, एसिड भी दो टाइप के, एक होते हैं स्ट्रॉन्ग एसिड। स्ट्रॉन्ग एसिड मतलब जनरली हम लोग क्या बोलते हैं, इनऑर्गेनिक एसिड्स क्या होते हैं, स्ट्रॉन्ग एसिड कहलाते हैं। वीक एसिड कौन कौन से हैं, तो सर वीक एसिड में अपने पास देखोगे ऑर्गेनिक के एसिड्स जितने भी होंगे, ऑर्गेनिक एसिड्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, वीक एसिड्स। ऑर्गेनिक एसिड्स क्या होंगे, वीक एसिड्स होने शुरू होंगे। या फिर कुछ वीक एसिड्स मैं लिख भी देता हूँ, H three P O four, H three, phosphorus के एसिड्स क्या हो जाते हैं, वीक एसिड हो जाते हैं। फॉस्फोरस के acid sir H three B O three, ये सब क्या है, वीक एसिड्स हैं। ऑर्गेनिक कंपाउंड वाले एसिड्स वीक एसिड है। फिर अपने पास वीक एसिड में एच एफ भी ले लोगे, स्ट्रॉन्ग एसिड में क्या ले लोगे, एच सी एल ले लोगे, एच बी आर ले लोगे, ये सब स्ट्रॉन्ग एसिड है sir. H two S O four ले लोगे, ये सब स्ट्रॉन्ग एसिड होते, ठीक है। एच एन ओ थ्री ले लोगे, ये सब क्या होंगे, strong acid. Sir similarly sir base के बारे में बात करेंगे तो बेस भी क्या होगा, दो टाइप का होगा। एक को क्या बोलते हैं हम लोग, वीक बेस, एक को हम लोग क्या बोलते हैं, वीक बेस, और एक को क्या बोल देंगे हम लोग, स्ट्रॉन्ग बेस। एक होगा वीक बेस और एक क्या हो जाएगा, स्ट्रॉन्ग बेस। स्ट्रॉन्ग बेस क्या होगा, तो मेटल का ऑक्साइड, हाइड्रोक्साइड, स्ट्रॉन्ग बेस कौन सा होगा कि मेटल का जनरली ग्रुप वन और ग्रुप वन एंड ग्रुप टू के, group two, group one and group two के मेटल हाइड्रोक्साइड जो होते हैं वो क्या हो जाते हैं, स्ट्रॉन्ग बेस हो जाते हैं। तो ग्रुप वन और ग्रुप टू के मेटल हाइड्रोक्साइड। वीक बेस कौन कौन से हैं, तो वीक बेस में बात करें तो अमोनिया और उसके derivatives, ammonia and its derivatives, ammonia and its derivatives, ये अमोनिया एंड इट्स डेरिवेटिव्स ये क्या हो जाते हैं सर, वीक बेस हो जाते हैं। जितना भी अमोनिया का आएगा तो strong acid strong base, weak acid weak. अब यहाँ पे कहानी आनी शुरू होती है, यहाँ पे कुछ कुछ चीजें हम लोग देखना शुरू करते हैं कि एसिड बेस का इंट्रोडक्शन हो गया, एसिड बेस थ्योरी हो गई। अब मेरे पास नेक्स्ट कैलकुलेशंस के लिए या नेक्स्ट चीजें क्या आती हैं, तो सर अच्छा एक चीज और, एसिड प्लस बेस मिलता है, एसिड प्लस बेस मिलेगा तो सर एसिड प्लस बेस क्या करता है, न्यूट्रलाइजेशन करता है, और इसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, सॉल्ट प्लस वाटर बना देते हैं। ये रिएक्शन क्या कहलाती है, न्यूट्रलाइजेशन। तो सर सॉल्ट देखोगे, अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे सर, अगर strong acid, strong acid strong base, अगर स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस मिलता है तो सॉल्ट जो बनेगा इसका हम लोग क्या बोल देंगे, इसके अंदर सब कुछ ही स्ट्रॉन्ग बेस है तो इसका पीएच कितना हो जाएगा, सेवन। अगर कोई पोर्शन वीक हुआ, वीक एसिड स्ट्रॉन्ग बेस, तो इस केस में क्या हो जाएगा, यहाँ जो सॉल्ट बनेगा इसका पीएच क्या हो जाएगा सर, ग्रेटर देन सेवन। क्यों? क्योंकि कौन सा कैरेक्टर ज्यादा है स्ट्रॉन्ग का, बेस वाला। अगर मैं ऐसे लिख दूँ strong acid plus weak base, strong acid plus weak base, क्या हो जाएगा अपने पास, सॉल्ट, और इसका पीएच क्या हो जाएगा, less than seven. Salt pH क्या हो जाएगा, लेस देन सेवन। वीक एसिड और वीक बेस में हम कुछ बोल नहीं सकते, इसके केस में हमें उसके आसपास देखना पड़ेगा। यहाँ जो सॉल्ट होगा उसका पीएच हम लोग सॉल्ट हाइड्रोलिसिस जब करेंगे तो उसके आसपास, लेकिन होता है ना कि नियरली अपने पास कितना देख रहे होंगे, सेवन के आसपास ही देख रहे होंगे। या मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि पीएच इसका डिसाइड करेंगे, इसका पीएच हम लोग डिसाइड करना शुरू करेंगे। तो मेरे पास एसिड बेस से क्या बनता है, सॉल्ट, और उसके बारे में भी हम डिस्कशन कर रहे हैं। सॉल्ट, अब ये सारे सॉल्ट हम लोग पढ़ने वाले हैं अभी जस्ट सॉल्ट हाइड्रोलिसिस में, पक्का। तो अब देखो मेरे पास अब आता है मेरे पास क्या, तो सर यहाँ आता है पीएच स्केल और पीएच की calculation. What is pH? P, pH is nothing sir, आप एक सिंपल सी चीज दिमाग में फिट कर लीजिए sir, power of x is nothing, power of x is nothing minus log x हो जाता है, power of x is nothing minus log x हो जाता है। अगर मैं यहाँ पीएच लगाता हूं तो माइनस लॉग क्या आ जाएगा, H plus आ जाएगा। अगर मैं पी ओ एच लगाता हूं तो ये क्या हो जाएगा, माइनस लॉग ओ एच माइनस आ जाएगा। और अगर मैं सर पी के ए लगाता हूं तो ये क्या हो जाएगा, माइनस लॉग के हो जाएगा। अगर मैं पी के बी लगाता हूं माइनस लॉग के बी हो जाएगा। अगर मैं पी के डब्ल्यू लगाता हूं तो ये क्या हो जाएगा, माइनस लॉग के डब्ल्यू हो जाएगा। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, कभी भी यूज करते रहो। Power of x is nothing, negative logarithmic of x. pH scale is nothing, pH scale sir अपने को देखो ना, minus log H plus. Even आपके पास करना आसान है, अगर मैं एक सिंपल से कुछ शॉर्टकट्स बता देता हूं, इससे आपकी कैलकुलेशन बहुत फास्ट हो जाएगी। सर अगर पीएच निकालने जाते हो, एक ध्यान सिंपल चीज याद रखना कि सर मान लो इफ ऐसे लिखा हुआ है कॉन्सेंट्रेशन H प्लस की दी हुई है, H प्लस के लिए बता रहा हूँ, OH माइनस का खुद कंसिडर कर लेना। अगर H प्लस की वैल्यू ऐसे दिया हुआ है सर, इसका पीएच निकालना विद इन सेकंड पता है कैसे निकाल दोगे, इसका पीएच पता है क्या हो जाएगा, y माइनस लॉग x। सर ये पहला शॉर्टकट दिमाग में रख लीजिएगा, आप सीधा सीधा निकाल सकते हो। अगर लगता है तो मैं यहीं पे बगल में लिख भी देता हूं। अगर OH माइनस ऐसा दिया हुआ है, अगर OH माइनस ऐसा दिया हुआ है x इंटू टेन की पावर माइनस वाई, तो सर POH जो होगा वो कुछ नहीं, y माइनस क्या आ जाएगा, लॉग x। पहला शॉर्टकट। सर शॉर्टकट देखो, ये शॉर्टकट कैलकुलेशन करने में आपके बहुत आसान हो जाएगा अगर आप इसको फॉलो करना शुरू कर दोगे तो। अगर मैं बात करूं, अगर पीएच की वैल्यू दी हुई है, पीएच की वैल्यू मान लो अपने पास क्या दिया हुआ है, जेड, और जेड क्या है, और जेड क्या है, तो सर जेड एक इंटीजर है, एक कोई पॉजिटिव या नेगेटिव इंटीजर है। पता है सर ये H प्लस की कॉन्सेंट्रेशन कितनी हो जाती है, सीधा आंख बंद करके क्या लिखने वाले हैं, टेन की पावर माइनस, सीधा सीधा आंख बंद करके। अगर sir P O H, if P O H अगर दिया हुआ है Z, sir again Z is an integer, अगर कोई इंटीजर लिखा हुआ है तो सीधा सीधा आप क्या करने वाले हो सर, OH माइनस की कॉन्सेंट्रेशन पता है क्या लिखने वाले हो, टेन की पावर माइनस। सर इसी का रेसिप्रोकल कर देंगे तो अभी रेसिप्रोकल करते ही शॉर्टकट देख भाई कितना जल्दी जल्दी तेरा न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल सॉल्व होगा। अगर तुझे ये दिया हुआ है H प्लस की कॉन्सेंट्रेशन सीधा सीधा टेन की पावर माइनस क्यू दिया हुआ है, तो सर पता है आपका पीएच क्या हो जाता है, क्यू हो जाता है। सिमिलरली अगर OH माइनस का कॉन्सेंट्रेशन, इफ OH माइनस का कॉन्सेंट्रेशन अगर यहाँ पे टेन की पावर माइनस क्यू दिया है तो POH क्या आ जाएगा, आ जाएगा। तो ये शॉर्टकट देख लो, इन्हीं को यूज करना है आपको जिंदगी में, सिर्फ सिर्फ और शॉर्टकट पे काम चला दो, बाकी अपने पास चीजें आसान है। आप जब चाहे शॉर्टकट, ये तीन शॉर्टकट बता रहा हूं ताकि आपको बार बार पीएच स्केल में दिक्कत ना आए। पीएच स्केल आप फास्ट फास्ट कर सकते हो, पीएच स्केल क्या करोगे, फास्ट फास्ट कर लोगे आप। ये देख लो अपने पास। तो चलो भाई अब देखो पीएच शॉर्टकट हो गया। अब शॉर्टकट के बाद क्या करने वाले हैं हम लोग, तो शॉर्टकट के बाद देखो अब क्या करते हैं हम लोगों ने पीएच की कैलकुलेशन स्टार्ट करनी। अब पीएच दो लोगों का निकल के आता है, ध्यान से सुनना, पीएच ना दो लोगों का निकल के आता है। अगर तुम स्ट्रॉन्ग एसिड या स्ट्रॉन्ग बेस के केस में बात करते हो, देखो यार अगर मैं पीएच के बारे में बात करूंगा ना, अगर स्ट्रॉन्ग एसिड, मैं अलग अलग केसेस बता देता हूँ। अगर स्ट्रॉन्ग एसिड है या फिर स्ट्रॉन्ग बेस है तो एक सिंपल सी कहानी बता देता हूँ। अगर आप पीएच निकालना चाहते हो तो कुछ नहीं, पता है आपको कुछ नहीं करना। अगर H प्लस की कॉन्सेंट्रेशन निकालना चाहते हो, पीएच निकालना है तो कुछ नहीं, H प्लस की कॉन्सेंट्रेशन पता है क्या हो जाएगी, अगर सर किसके इक्वल हो जाएगी, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ, ये देख लो सीधा सीधा, concentration of monobasic acid. Monobasic acid मतलब कि सर मोनोबेसिक एसिड कौन होता है, जिसके अंदर एक ही H, H प्लस देने की ताकत होती है।
सीधा सीधा अगर इसी को बोलूं तो H plus two times concentration of, concentration को शॉर्टकट में लिखूं और ऐसे लिख दूं टू टाइम्स डाई बेसिक एसिड। अगर डाई बेसिक एसिड है, लाइक अगर, अगर एच टू एस ओ फोर है तो उसके केस में हम लोग क्या करते हैं, टू टाइम्स कर देते हैं कॉन्सेंट्रेशन। अगर स्ट्रॉन्ग एसिड में ट्राई बेसिक है तो सर सीधा सीधा आप ट्राई बेसिक एसिड निकाल दो और इसके केस में फिर क्या करना शुरू करो, एच थ्री ए कर दो। अब सर इसके केस में आपको पीएच निकालना आसान है, माइनस लॉग एच प्लस करके निकाल दो। सर स्ट्रॉन्ग एसिड है, स्ट्रॉन्ग बेस है, टेंशन है ही नहीं। क्यों? क्योंकि स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस में कोई इक्विलिब्रियम का कॉन्सेप्ट ही नहीं आता। स्ट्रॉन्ग पूछता नहीं है, स्ट्रॉन्ग वाला बच्चा ना कभी ज्यादा इधर उधर भटकता ही नहीं है, उसको पता होता है कि यार क्या करना है। सिमिलरली ओ एच माइनस का कॉन्सेंट्रेशन निकालना है, concentration of sir, concentration of sir mono acidic base, mono acidic base ले लो, concentration of mono acidic base ले लो, या फिर two times concentration of, concentration of di acidic base ले लो। सर ये सीधी सी बात है, स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस में कोई दिक्कत नहीं, बस याद रखना पहले यहाँ क्या निकालेंगे, पीओएच। पीओएच कितना हो जाता है, minus log H plus. Sir पहला केस देख लो, अगर मैं बोलता हूँ स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस है, H plus का कॉन्सेंट्रेशन डायरेक्ट निकाल दो, कुछ नहीं। अगर मोनोबेसिक है मतलब लाइक अगर HCl है तो HCl में उसी का कॉन्सेंट्रेशन H plus के बराबर, अगर डाई बेसिक है एच टू एस ओ फोर तो टू टाइम्स कर दो, ट्राई बेसिक है तीन टाइम कर दो, सिमिलरली ओ एच माइनस में कर दो। तो ये तो पहले दूसरे केस हो गए। अब आता है कि सर स्ट्रॉन्ग एसिड, अगर स्ट्रॉन्ग एसिड में बात करना शुरू करते, स्ट्रॉन्ग एसिड में बात करते, तो अगर ऐसा बोल दिया जाए कि सर वाटर के बारे में बात करते, तो वाटर क्या है, वाटर दो टाइप से बिहेव करता है। वाटर का इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रो क्या बोलते हैं, अगर वाटर का डिसोसिएशन देखे, ऑटोप्रोटोलिसिस देखे, ये रिएक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। पानी खुद को ही H plus दे सकता है और ये इक्विलिब्रियम में चला जाएगा। ये देख लो अपने पास, यहाँ अगर पानी एसिड में है तो एसिड के बाद इसका क्या बन रहा है यहाँ पे, कॉन्जुगेट बेस। और अगर इसी पानी को देखोगे तो ये पानी बेस की तरफ बिहेव कर रहा है और ये क्या बना रहा है, कॉन्जुगेट एसिड बना रहा है। सर वाटर के केस में इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू जो होती है वो क्या ले लेते हैं, H प्लस एंड क्या ले लेते हैं हम लोग, OH माइनस। अगर मैं बात करता हूं H plus and OH minus, sir इसको सही से सॉल्व करेंगे तो at room temperature, at room temperature अगर मैं बात करूं रूम टेम्परेचर की, तो रूम टेम्परेचर पे जो के डब्ल्यू की वैल्यू होती है वो क्या हो जाती है, टेन की पावर माइनस फोर्टीन हो जाती है। तो सर एक बात बताओ, अगर रूम टेम्परेचर पे के डब्ल्यू की वैल्यू क्या आ गई, H plus into O H minus, और रूम टेम्परेचर पे एट रूम टेम्परेचर इसकी वैल्यू क्या है, एट रूम टेम्परेचर, या फिर नॉर्मली नहीं मेंशन है, कोई भी टेम्परेचर मेंशन नहीं है, तो सर आप क्या ले लोगे, के डब्ल्यू की वैल्यू टेन की पावर माइनस फोर्टीन। और तुम्हें पता है, एक बात बताओ, सर 10 की पावर माइनस फोर्टीन, के डब्ल्यू की वैल्यू 10 की पावर माइनस फोर्टीन है, पता है सीधा सीधा के वैल्यू, के डब्ल्यू की वैल्यू देख के सर पीएच स्केल पता है कहां से कहां जाता है, 0 से लेके 4। जो के डब्ल्यू की वैल्यू ऊपर लिखी है वही उसका क्या हो जाएगा, पीएच स्केल। अगर तुमसे कोई बोले पीएच ऑफ न्यूट्रल वाटर बताओ, न्यूट्रल वाटर का पीएच बताओ, भाई साहब जस्ट जो भी निगेटिव में लिखा है उसका हाफ कर दो, फोर्टीन बाई टू क्या हो जाएगा, 7 हो जाएगा। ये इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, तो K W is an equilibrium constant, सिर्फ और सिर्फ किस पे डिपेंड करता है, ओनली डिपेंड्स ऑन टेम्परेचर। सिर्फ और सिर्फ किस पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर पे। याद करना है केमिकल इक्विलिब्रियम में पढ़ा था, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। अगर टेम्परेचर बढ़ाओगे, टेम्परेचर बढ़ाओगे के डब्ल्यू की वैल्यू क्या होगी, बढ़ेगी। के डब्ल्यू की वैल्यू बढ़ेगी तो पीएच स्केल क्या होना शुरू हो जाएगा, श्रिंक होना शुरू हो जाएगा। सर अगर टेम्परेचर कम करोगे, टेम्परेचर कम करोगे के डब्ल्यू की वैल्यू कम होगी और पीएच स्केल क्या हो जाएगा अपना, सर बढ़ना शुरू हो जाएगा। कैसे, ये देख लो। अगर मैं बोलता हूं कि सर 90 डिग्री सेल्सियस है, के डब्ल्यू की वैल्यू क्या हो जाए, 10 की पावर माइनस ट्वेल्व। भैया पता है पीएच स्केल कहां से कहां तक जाएगा, पीएच स्केल इस केस में 0 से लेके 12 तक जाएगा। पीएच ऑफ न्यूट्रल वाटर पता है कितना हो जाएगा, पीएच ऑफ न्यूट्रल वाटर अगर देखोगे तो सर ये हो जाएगा, सर 6 हो जाएगा पक्का। सर अगर मैं ये बोल दूं कि एट 0 डिग्री सेल्सियस अगर ऐसा लिख दूं के डब्ल्यू की वैल्यू 10 की पावर माइनस सिक्सटीन हो गई, तो सर पीएच स्केल पता है कहां से कहां फ्लक्चुएट करेगा, सर 0 से लेकर 16 तक। और pH of neutral water, pH of neutral water जो होता है, पीएच ऑफ न्यूट्रल वाटर जो होगा वो कितना हो जाएगा, 8 हो जाएगा। रूम टेम्परेचर पे ये सब कुछ वैलिड करना है, लेकिन उसके आगे कहानी अलग हो जाती है। टेम्परेचर चेंज करोगे सर कहानी अलग हो जाएगी। एक चीज और sir, at room temperature, at room temperature sir pH plus pOH अगर उसको सॉल्व करते हैं तो पीएच प्लस पीओएच कितना हो जाता है, 14। और at normal, at any temperature, at any temperature बेटा ये फॉर्मूलाज इस चैप्टर में सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूलाज के ऊपर मास्टरी करनी है, कोई कॉन्सेप्ट डिफिकल्ट नहीं आएगा, लिख के देता पीकेडब्ल्यू की। इस चैप्टर में सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूलाज के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, डायरेक्ट डायरेक्ट फॉर्मूलाज के। तो हमने तीसरा केस देखना शुरू किया। अगर मैं पीएच निकालना शुरू करता हूं तो पहले स्ट्रॉन्ग एसिड लिया, स्ट्रॉन्ग एसिड लिया, स्ट्रॉन्ग बेस लिया, यहां मैं अलग अलग कर देता हूं, पता चला तुम कंफ्यूज हो रहे हो। स्ट्रॉन्ग एसिड लिया, इसमें हमने क्या लिया, स्ट्रॉन्ग बेस ले लिया, स्ट्रॉन्ग क्या ले लिया हमने, बेस ले लिया। सर अगर मैं पीएच कैलकुलेशन में अलग-अलग केस कर रहा हूं तो पीएच में मैंने पहला केस निकाला स्ट्रॉन्ग एसिड का, फिर स्ट्रॉन्ग बेस का, और थर्ड केस हम लोग किसका निकाल रहे हैं, पानी का। सर पानी के अंदर हमने ये चीजें देख ली।
फिर किसने बोला सर, सर अगर एक बात बताओ, न्यूट्रल वाटर का मतलब क्या होता है? न्यूट्रल वाटर का मतलब होता है सर उसका पीएच फिक्स नहीं होता है, न्यूट्रल वाटर का पीएच फ्लक्चुएट कर सकता है, न्यूट्रल वाटर का पीएच टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। न्यूट्रल वाटर में एक चीज कांस्टेंट रहती है कि सर उसके अंदर H प्लस और OH माइनस ये क्या होते हैं, कॉन्सेंट्रेशन इक्वल। अगर मैं बोलूं एसिडिक वाटर, अगर मैं बोलता हूं एसिडिक वाटर, तो एसिडिक वाटर में क्या हो रहा होता है कि सर H प्लस की वैल्यू किससे ज्यादा हो जाएगी, OH माइनस से ज्यादा हो जाएगी। अगर मैं बोलता हूं बेसिक वाटर, अगर मैं बोलता हूं बेसिक वाटर तो इसमें क्या हो जाएगा सर, H प्लस की वैल्यू, H प्लस की वैल्यू सर किससे कम हो जाएगी, OH माइनस से कम हो जाएगी। तो पानी के अंदर एसिडिक, न्यूट्रल, बेसिक सब कुछ हो सकता है। पानी का पीएच चेंज हो सकता है, 6 के आसपास पहुंच सकता है, 7 के आसपास पहुंच सकता है। इट डिपेंड्स, इट डिपेंड्स किस पे, कि सर टेम्परेचर क्या है। फिर पानी के बाद देखो सर केस नंबर 4 देखना शुरू करो तो सर फोर्थ केस में हम लोग क्या देखते हैं, अगर H प्लस का कॉन्सेंट्रेशन H प्लस हो चाहे OH माइनस का कॉन्सेंट्रेशन सर किसके, सर अगर किसके आसपास आना शुरू हो जाए 10 की पावर इन बिटवीन, अगर H प्लस और H OH माइनस की कॉन्सेंट्रेशन इन बिटवीन किसके आ जाए 10 की पावर माइनस सिक्स टू 10 की पावर माइनस एट या माइनस नाइन तक, ऐसे मान लो 10 की पावर माइनस फाइव टू 10 की पावर माइनस नाइन तक अगर मान लेते हैं, एक नॉर्मल रफेज लेता हूँ, देन हमें क्या कंसिडर करना है, then concentration of H plus and OH minus आपको कहां से कंसिडर करना है, from water also. Sir water के साथ ऑल्सो कर लो, मतलब अगर मैं 10 की power minus eight M H C L ले रहा हूं तो इसके अंदर से जो H प्लस आएगा, H प्लस दो जगह से आएगा, 10 की पावर माइनस एट कहां से, एच सी एल से, और पानी का भी कितना आ जाएगा, 10 की पावर माइनस सेवन वाटर से। तो सर ये फोर्थ केस, अगर H प्लस और OH माइनस की कॉन्सेंट्रेशन 10 की पावर माइनस फाइव से 10 की पावर माइनस नाइन तक है तो ये कंडीशन लेनी है। और अब अगर बात करता हूं, अगर इससे भी कम हो गई H प्लस और OH माइनस की कॉन्सेंट्रेशन इससे भी कम हो गई कि सर 10 की पावर माइनस एट से या माइनस नाइन से कम हो गई, तो उस केस में पीएच जो होता है, पीएच हमेशा क्या हो जाता है, 7, वाटर के इक्वल, न्यूट्रल वाटर के इक्वल हो जाता है। क्यों भाई? क्योंकि उसके सामने फिर वाटर को कंसीडर हम लोग करना शुरू कर देते हैं। सर अगर बहुत ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन कम हो गया तो उसके केस में पीएच फिक्स हो जाता है। सिमिलरली अगर मैं बात करूं सर पीएच निकालना है, अगर कॉन्सेंट्रेशन ऑफ H प्लस और OH माइनस, अगर ये कॉन्सेंट्रेशन equal to greater than one M हो गया तो सर इस केस में, in that case, in this case pH scale जो होगा, in this case pH will be, sir pH will be negative, और इसीलिए pH will be negative. So sir pH scale is only defined for, pH scale is only defined for, pH scale सिर्फ और सिर्फ किसके लिए डिफाइंड है, only defined for sir, defined for dilute concentration, not for dilute concentration, not for, not for concentrated. अगर पीएच स्केल के केसेस के बारे में बात करो तो sir concentrated solution, concentrated solution, dilute solution के लिए डिफाइंड है, नॉट फॉर कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन। तो सर मेजर देखो छह केसेस हैं मेरे पास। सर पीएच स्केल मैंने निकालना शुरू किया, एसिड बेस से शुरू किया था, पानी पे आया, पानी के बाद हम लोग कहाँ आ गए कि सर अगर H plus और OH माइनस की कौन बहुत नजदीक है वाटर के तो उसका भी कंसिडर करना पड़ेगा, और कुछ ज्यादा ही कम हो गया तो फिर पीएच ऑफ वाटर ले लो। सिक्स केस H प्लस और OH माइनस अगर ग्रेटर देन वन आ गया तो पीएच क्या हो जाएगा, निगेटिव। उस केस में हम लोग बोल देते हैं कि भैया तुम्हारे लिए पीएच स्केल डिफाइंड नहीं है, तुम्हारे लिए कुछ और चीजें होंगी पक्का। अब देखो सर अपने पास इफेक्ट ऑफ डाइल्यूशन देख लो, इफेक्ट ऑफ डाइल्यूशन भी होता है on pH. Sir cases pH के देख लो, effect of dilution on pH. Sir pH के ऊपर डाइल्यूशन का इफेक्ट क्या होता है? अगर आप डाइल्यूट करते हो, अगर आप डाइल्यूट करोगे तो डाइल्यूट करने में क्या हो रहा होता है, इफेक्ट ऑफ डाइल्यूशन क्या होता है सर, एक कॉन्सेंट्रेशन का यूज करते हैं M one V one is equals to M two V two, और सर H प्लस इनिशियल जो होगा, H plus initial into sir volume initial is equals to क्या हो जाएगा, H प्लस का कॉन्सेंट्रेशन फाइनल और वॉल्यूम का कॉन्सेंट्रेशन क्या हो जाएगा, फाइनल। याद रखना अगर concentration, concentration changes by concentration अगर चेंज करते हो टेन से तो sir pH changes by, pH changes by one. PH का चेंज क्या आता है, वन से। क्यों? क्योंकि सर लॉग लगा होता है। अगर कॉन्सेंट्रेशन टेन से चेंज करोगे पीएच वन से चेंज होगा, कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाओगे सर पीएच क्या हो जाएगा, कम होना शुरू हो जाएगा। कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा टेन से बढ़ाओगे तो पीएच वन से चेंज होगा। अगर कॉन्सेंट्रेशन हंड्रेड से चेंज करोगे तो सर पीएच कितने से चेंज होगा, सर टू से हो जाएगा। अगर कॉन्सेंट्रेशन थाउजेंड से चेंज करोगे तो सर पीएच कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। तो ये बेसिक चीजें हैं इफेक्ट ऑफ डाइल्यूशन की। फिर सर लास्ट केस देखना शुरू करो पीएच में, स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस में, मिक्सिंग के केस में देख लेना। मिक्सिंग के केस में क्या होता है कि सर H प्लस मिक्सचर का, H प्लस मिक्सचर का निकालना है तो M one V one plus M two V two divided by volume of mixture कर देते हैं। ये कब, जब सर स्ट्रॉन्ग एसिड्स मिक्स हो रहे, when two strong acids are mixed. अगर दो स्ट्रॉन्ग एसिड्स आर मिक्स्ड हो रहे हैं तो उसके केस में H प्लस मिक्सचर ऐसे निकालते हैं। अगर दो वीक स्ट्रॉन्ग बेस मिक्स हो रहे हैं तो उसके केस में OH माइनस मिक्सचर निकालते हैं and that will be M one V one plus M two V two divided by sir V of mixture. और यहाँ पे when two bases, Two strong bases are mixed, then two strong bases are mixed sir, तो इसका पीएच ऐसे निकालेंगे। और अगर एक स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस में एसिड है, स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस अगर अपने को मिक्स किया गया है तो उस केस में सर हम लोग क्या लिखते हैं, H plus हो या फिर OH माइनस हो, सर उसके केस में हमें लिखना होता है M one V one minus M one V one minus M two V two divide by V of mixture. अब ये चीज़ डिपेंड करती है कौन सा ज़्यादा है, एसिड ज़्यादा है या बेस ज़्यादा है, जिसके भी ज़्यादा होंगे उसके हिसाब से डिपेंड कर जाएगी। तो सर ये आठ केसेस हैं जो पीएच स्केल स्ट्रॉन्ग एसिड और नॉर्मल केस में फ्लक्चुएट कर रहे होते हैं, ये नॉर्मल केस में फ्लक्चुएट कर रहे होते हैं। भाई अब आठ केस करने के बाद ना अब हम लोग करने वाले हैं नाइन्थ और टेंथ। अब इसमें क्या है, पीएच निकालना तो है, किसका निकालना है ये ध्यान से सुनना। पीएच निकालना है किसका, वीक एसिड और वीक बेस का। ये बेटा यहां से ionic equilibrium की शुरुआत हो जाती है, यहां तक तो बेसिक चीज होती है, इसके बाद ionic equilibrium तगड़ा वाला शुरू हो जाता है। कैसे, तो ये देखो, अगर मैं बोलता हूं वीक एसिड, अगर मैं वीक एसिड लेता हूं तो ध्यान से सुनना सर, ध्यान से सुनना, वीक एसिड को मैं ले लेता हूं एच ए और यहां मैं लेता हूं वीक बेस, ध्यान से देखना और इसी फॉर्मूले को याद रखना, वीक बेस ये ले लेना मैंने वीक बेस। ये देखो एसिड है, याद करो हमने पढ़ा था कि एसिड, वीक एसिड में इक्विलिब्रियम आता है। सर वीक पोर्शन में ही इक्विलिब्रियम आएगा, कुछ देर डिसोसिएट होगा कुछ देर नहीं होगा, इसीलिए वीक पोर्शन को ही हम लोग इक्विलिब्रियम से डिफाइन करते हैं। तो स्ट्रांग वाला बंदा बात थोड़ा ना सुनता है यार, स्ट्रांग वाला बंदा अपना एक कंटिन्यूअस फ्लो में चला जाता है, वीक वाला बेचारा परेशान रहता है, वो कभी क्या करेगा, कभी इधर अटकेगा कभी उधर अटकेगा, ठीक है। ये देखो सी जीरो जीरो और time is equals to equilibrium पे बात करूंगा तो सी माइनस सी अल्फा, ये सी अल्फा, ये क्या हो जाएगा सी अल्फा। सिमिलरली ये क्या हो जाएगा C zero zero, time is equals to equilibrium पे बात करूंगा तो ये क्या हो जाएगा C minus C alpha, C alpha, C alpha. Sir ये देख लेना अपने पास, इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लगाएंगे C alpha square upon one minus alpha आ जाता है। लेकिन सर अप्लाइंग अगर if alpha is less than five percent या फिर अल्फा की वैल्यू लेस देन 0.05 है, देन हम लोग क्या करते हैं, ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ लगा देते हैं, ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ लगा देते हैं। ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ क्या कहता है कि sir one minus alpha is equals to one, K की वैल्यू क्या हो गई C alpha square, sir alpha की वैल्यू क्या हो गई अंडर रूट के बाई सी, और यहां से H plus निकालने की कोशिश करूंगा तो वो क्या हो जाएगा सी अल्फा, और ये इसको और ज्यादा करूं तो के इंटू सी। सर यहां पे अगर पीएच निकालने की कोशिश करूंगा one by two P K A minus क्या आ जाएगा लॉग सी। सर इस साल का क्वेश्चन 2022 का क्वेश्चन ये आ रखा है सर, एग्जैक्टली इसी पे बेस्ड।
वीक एसिड। अब सिमिलरली वीक बेस में देखो, यहाँ पे एसिड है तो क्या लिखा है मैंने, के लिखा है, equilibrium constant for acid, dissociation constant of acid, ionization constant of acid, sir ये लिख दिया। और अगर मैं सेम चीज अगर यहाँ केबी के लिए लिखूँगा तो ये भी क्या आएगा, सी अल्फा स्क्वायर वन माइनस क्या आ जाएगा, अल्फा। और इसको ध्यान से देखना सर, यहाँ पे केबी की वैल्यू ये आ गई, if alpha is less than five percent या फिर alpha is less than zero point zero five, sir apply, apply sir Ostwald dilution law, apply Ostwald dilution law. Ostwald dilution जो लॉ जैसे ही लगाऊँगा, ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ जैसे ही लगाऊँगा सर क्या आने वाला है, केबी की वैल्यू क्या आएगी, सी अल्फा स्क्वायर, अल्फा की वैल्यू क्या आएगी, केबी बाई सी, और सर यहाँ से OH माइनस क्या आएगा, सी अल्फा, या फिर under root KB into C, या फिर पी ओ एच निकालेंगे। याद रखना इसके केस में एसिड है तो पीएच निकालेंगे, बेस है तो पी ओ एच निकालेंगे बेटा। ये सबसे बड़ी कॉमन मिस्टेक होती है जब हम लोग देखना शुरू करते, सबसे ज्यादा बच्चे कॉमन मिस्टेक यही करते। ये याद रखना सर, अगर बेस है ना तो पहले क्या निकालते हैं हम लोग सर, पहले हम लोग क्या निकाल देते हैं, हम लोग पहले निकालते हैं पी, फिर उसके बाद पीएच निकालते हैं। अगर यहाँ पीएच निकालना है तो सर ये 14 माइनस पीओएच करना पड़ेगा। याद रखना सर, ये क्वेश्चन बहुत सुंदर सा क्वेश्चन बन जाता है। वीक एसिड वीक बेस को ध्यान से देखो, के को देखो, केबी को देखो, और इसके बाद अल्फा एच प्लस इन सब की वैल्यू निकाल के देख लो। अगर सर दो एसिड है, अगर मैं एसिडिक स्ट्रेंथ को कंपेयर करूँगा, अगर मैं एसिडिक स्ट्रेंथ को कंपेयर करूँगा, एसिडिक स्ट्रेंथ मतलब क्या हो जाएगा, directly proportional to H plus की। सर एसिडिक स्ट्रेंथ, दो अलग-अलग एसिड को स्ट्रेंथ अगर देखना शुरू करूँगा, एसिडिक स्ट्रेंथ को कंपेयर करूँगा, तो सर इसी में क्या करने वाला हूँ, एसिडिक स्ट्रेंथ अगर कंपेयर करना चाहता हूँ तो एसिडिक स्ट्रेंथ कंपेयर करूँगा तो क्या ले लूँगा, under root K one into C one under K two into क्या हो जाएगा, सी टू। सिमिलरली उसी के आगे लिखते चले जाओ सर, बेसिक स्ट्रेंथ को अगर कंपेयर करूँगा तो बेसिक स्ट्रेंथ कैसे कंपेयर होगा, directly proportional to O H minus, और sir basic strength one, basic strength one, basic strength अगर मैं कंपेयर करता हूं किसका सर, वन का, डिवाइड बाय बेसिक स्ट्रेंथ अगर टू को कंपेयर करूंगा तो सर ये क्या हो जाएगा, बेसिक स्ट्रेंथ अगर टू को कंपेयर करूंगा तो ये भी क्या हो जाएगा, K B one into C one K B two into क्या हो जाएगा, सी, यही हो जाएगा। निकालते रहो सर। अगर दो, if two और मोर, टू और more weak weak acids are mixed, अगर दो एसिड्स मिक्स कर रहे हैं, वीक एसिड्स आर मिक्स्ड, अगर इनको मिक्स कर रहे हैं तो पता है आपको H plus का, H plus mixture का कितना हो जाएगा सर, सिंपल सा लॉजिक लगा दीजिएगा, कुछ नहीं, K one into C one, K two into C two, sir dash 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 जितने भी होंगे सबको ऐड कर दो। अगर दो वीक बेस पे अपने पास ऐड हो रहे हो, टू और मोर वीक बेसेस अगर ऐड हो रहे होंगे, दो और वीक वीक बेसेस अगर ऐड हो रहे होंगे, ये मिक्स्ड हो रहे होंगे, अगर दो वीक बेसेस मिक्स्ड हो रहे होंगे देन अगर सर आपको कोई बोलेगा OH माइनस बताइए मिक्सचर के अंदर, तो OH माइनस मिक्सचर का क्या आ जाएगा, under root K B one into C one plus under root K B two into C two plus dash dash dash. बस वीक एसिड वीक बेस में यही फॉर्मूलाज आएंगे। जैसे ही वीक एसिड वीक बेस पढ़ते हैं, यहां पे आता है एक effect that is known as common ion effect. जैसे ही हम लोग पढ़ते हैं ये आता है common ion effect. Common ion effect में क्या होता है, ध्यान से सुनना। कॉमन आयन इफेक्ट में क्या होता है, अगर इफ, अगर इसमें केस दो ले लेता हूं, ये ध्यान से सुनना, if weak acid, if a weak acid या फिर वीक बेस इज, अगर बोल सकते हैं इंडिविजुअली या इंडिपेंडेंटली, अगर इंडिपेंडेंटली क्या हो रहा है, डिसोसिएशन में जा रहा है, इंडिपेंडेंटली डिसोसिएट कर रहा है, अगर ये इंडिपेंडेंटली डिसोसिएट करेगा तो इसका अल्फा क्या हो जाएगा, अंडर रूट, अंडर रूट क्या हो जाएगा, के बाई सी, या फिर अगर बेस होगा तो क्या हो जाएगा, के बी बाई सी। अगर एक वीक एसिड अपने आप कर रहा है तो। लेकिन अगर सर इसी के अंदर एक केस ऐसा ले लिया जाए, केस टू ऐसा ले लिया जाए, सर याद रखिएगा केस टू अगर ऐसा ले लिया जाए कि सर एक वीक एसिड या एक वीक बेस, एक weak base is dissociated in presence of, dissociated in presence of, presence of X M, X M of strong acid, या फिर क्या लिख दूं, स्ट्रॉन्ग बेस। अगर स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस के प्रेजेंस में उसकी कॉन्सेंट्रेशन कितनी दी है, एक्स एम। सर याद रखना यहां पे degree of dissociation alpha dash हो जाएगा, alpha dash change new degree of dissociation हो जाएगा। क्यों? क्योंकि because of common ion effect new degree of dissociation हो जाएगा। और ये वैल्यू पता है क्यों हो जाती है, alpha will be greater than alpha dash, ऊपर वाला इससे ज्यादा बड़ा होगा। अल्फा डैश की वैल्यू पता है क्या करना है sir, dissociation constant of alpha dash देखो क्या निकल के आएगा, dissociation constant of weak acid या वीक बेस, वीक एसिड या फिर weak base divided by concentration of, concentration of strong acid या फिर स्ट्रॉन्ग बेस। सर याद रखना कॉमन आयन इफेक्ट में क्या चेंज होता है, degree of dissociation, degree of क्या चेंज हो जाता है, dissociation. Alpha is nothing under root K by C. अगर weak acid weak base independently dissociate कर रहा है तो, लेकिन अगर किसी के प्रेजेंस में करेगा, किसी स्ट्रॉन्ग एसिड या स्ट्रॉन्ग बेस के प्रेजेंस में करेगा, तो उसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, common ion effect. Because H plus या ओ एच माइनस क्या हो जाएगा, डोमिनेट कर जाता है किसका, स्ट्रॉन्ग एसिड या स्ट्रॉन्ग बेस का। तो अल्फा और अल्फा डैश में अल्फा की वैल्यू हमेशा ज्यादा होगी किससे, अल्फा डैश से, पक्का। फिर किसने बोला कि सर अब एक काम करो, वीक एसिड वीक बेस हो गया सर, उसके बारे में बात कर ली, अब एक नया सॉल्यूशन लेके आते हैं जिसका पीएच फ्लक्चुएट नहीं करता है, जिसका पीएच हमेशा फिक्स्ड रहता है, पीएच का चेंज को वो रेजिस्ट करता है। ऐसे ही सॉल्यूशन को हम लोग क्या बोलते हैं? बफर सॉल्यूशन। ऐसे ही सॉल्यूशन को हम लोग क्या बोलते हैं? बफर सॉल्यूशन। मतलब ये क्या है? जो रेजिस्ट करता है, which resist, which resist pH change, जो पीएच के चेंज को रेजिस्ट करता है। अब पीएच के चेंज को कैसे रेजिस्ट करता है? अगर एसिड डालोगे या बेस डालोगे तो कुछ ना कुछ चेंज होगा, लेकिन बहुत माइन्यूट सा चेंज होगा। कैसे? पहले देखो बफर सॉल्यूशन दो टाइप के मिलेंगे मेरे पास, एक होगा एसिडिक बफर, एक होगा एसिडिक बफर। सर देखो अपने पास, अब यहाँ कुछ लोग होते हैं कि भाई सिंपल बफर भी ले रहे हैं, नहीं जरूरत, एनसीईआरटी में एसिडिक और बेसिक बफर बात कर रहा है तो आप इसी के बारे में बात करो। फिर कुछ होता है एसिडिक बफर, कुछ होते हैं बेसिक बफर। एसिडिक बफर किसको बोलते हैं कि सर वीक एसिड और उसका सॉल्ट, वीक एसिड और उसका सॉल्ट किसके साथ? वीक एसिड और उसका salt with sir strong base. Sir यहां पे वीक बेस प्लस उसका सॉल्ट, उसका सॉल्ट, उसका salt with sir with strong acid, sir strong acid. याद रखना एसिडिक बफर बेसिक बफर। अगर वीक एसिड ये है सर, वीक एसिड ये है तो उसका sir C H three C O O इसके साथ ये डाल दो। सर इसके साथ अगर मैं बोल दूं एन एच फोर ओ एच है तो सर इसके साथ इसका क्या डालना शुरू करो, एन एच फोर सी एल डाल दो। तो सर ये आ गया। इसने बोला सर एसिडिक बफर का पीएच कैसे निकालेंगे, तो कुछ नहीं सर, याद रखिएगा P K A plus log salt upon salt upon क्या हो जाएगा, एसिड। जो पोर्शन वीक है वही पार्टिसिपेट करता है। यहां क्या आएगा, पीएच आएगा। यहां क्या आएगा, पीएच आएगा। यहां पे बेसिक बफर में क्या आना शुरू होगा, यहां बेसिक बफर में पीओएच आएगा, याद रखना पीओएच आएगा, PKB plus log salt upon log salt upon क्या आ जाएगा, सॉरी बेस, सॉल्ट अपॉन क्या आ जाएगा, बेस आ जाएगा। सॉल्ट अपॉन आपको क्या मिल जाएगा, salt upon, sorry salt upon क्या मिल जाएगा, अगर मैं बात करूं salt upon, salt upon base मिल जाएगा। सर इसका फॉर्मूला ये हो जाएगा। सर ये कॉन्सेंट्रेशन, सर एक बात बताऊं, पीएच जो होता है ना, पीएच का सर पीएच जो होता है वो फ्लक्चुएशन दिखाता है। एक्चुअली बफर सॉल्यूशन पे ही बेस्ड होता है इंडिकेटर्स। इंडिकेटर्स जो होते हैं ना, जितने भी आप इंडिकेटर्स यूज करते हो, इंडिकेटर्स किस पे बेस्ड होते हैं, इंडिकेटर्स are क्या होते हैं, बफर सॉल्यूशन होते हैं। Indicators are buffer solution. Sir एक सिंपल चीज आती है, इंडिकेटर्स या बफर कैपेसिटी। बफर कैपेसिटी क्या है सर, एक वर्ड यूज होता है बफर कैपेसिटी। बफर कैपेसिटी क्या होती है, तो सर जितना पीएच का, buffer capacity is nothing sir delta N upon delta pH, मतलब सर डेल्टा एन और डेल्टा पीएच। डेल्टा एन क्या है, number of moles of acid और base added, number of moles of acid और base added, number of moles of acid और बेस, और डेल्टा पीएच क्या हो जाएगा, चेंज इन पीएच। यही क्या होता है, बफर कैपेसिटी।
यही क्या होता है, बफर कैपेसिटी। तो ये बफर कैपेसिटी हो गई। इंडिकेटर्स बफर सॉल्यूशन होते हैं। अच्छा, बफर कैपेसिटी में बोलते हैं कि बफर्स कब डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, buffer solution, buffer solution get destroyed, buffer solution get destroyed. पता है कब डिस्ट्रॉयड हो जाएगा? Get destroyed when sir, when क्या हो जाए, पीएच का चेंज, पीएच हो चाहे पीओएच का चेंज, पता है क्या हो जाए, पीकेए या पीकेबी के प्लस माइनस वन, इसके रेंज में है तब तो सही है, लेकिन जैसे ही सर पीएच का change, when delta pH is greater than one हो जाए, समझ जाना बफर सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा। सर याद रखना, जब पीएच का चेंज, ये क्या है, ये रेंज ऑफ बफर सॉल्यूशन है, ये क्या है, रेंज ऑफ बफर सॉल्यूशन है। बफर सॉल्यूशन को हम तब तक मानते हैं कि भैया बफर सॉल्यूशन अभी भी अपना पीएच मेंटेन करके बैठा है। अगर सर प्लस वन माइनस वन से ऊपर हो गया मतलब बफर सॉल्यूशन डिस्ट्रॉय हो गया, पीएच का चेंज एक से ज्यादा हो गया, बफर सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, डिस्ट्रॉयड हो जाएगा। दूसरा कि सर अगर सॉल्ट अपॉन, अगर सॉल्ट अपॉन एसिड या बेस का कॉन्सेंट्रेशन, सॉल्ट अपॉन एसिड और बेस का कॉन्सेंट्रेशन या तो कितना हो जाए, ग्रेटर देन टेन आ जाए, या फिर सॉल्ट अपॉन एसिड और बेस का कॉन्सेंट्रेशन, एसिड और बेस का concentration sir less than one by ten आ जाए। ये दो कंडीशंस ऐसी हैं जहां पे बफर सॉल्यूशन को हम लोग क्या मान लेते हैं, डिस्ट्रॉय होना, कि बफर सॉल्यूशन यहाँ पे डिस्ट्रॉय हो जाता है या इंडिकेटर्स का चेंज जो होता है वो नहीं दिखता है। बफर सॉल्यूशंस ये हैं जिनके अंदर ये चीजें होंगी, acidic buffer, basic buffer. Buffer capacity क्या है कि सर कुछ एसिड या बेस डालते हो तो पीएच में जो चेंज आता है वही होगा। अगर कोई सिंपल सा एक एग्जांपल ले लो ना, मान लो ये एसिडिक बफर है, अगर कोई एसिडिक बफर है तो एसिडिक बफर में क्या होगा, एसिडिक बफर में क्या होगा, वीक एसिड होगा और उसका सॉल्ट होगा। वीक एसिड और उसका सॉल्ट है तो सर क्या होने वाला है, इसका पीएच क्या लिखा हम लोगों ने sir, pKa plus log salt upon acid, log salt upon acid. अब अगर किसी ने बोल दिया कि सर मान लो if sir strong acid is added, एक बात बताओ अगर स्ट्रॉन्ग एसिड ऐड होगा देन क्या होने वाला है, पीएच में चेंज क्या हो जाएगा। अगर पीएच डैश की बात करूं तो पीएच में क्या होगा, स्ट्रॉन्ग एसिड किससे रिएक्ट करता है, स्ट्रॉन्ग एसिड वीक एसिड से रिएक्ट नहीं करेगा, किससे रिएक्ट कर जाएगा, सॉल्ट से, और सॉल्ट की कॉन्सेंट्रेशन क्या करेगा, चेंज करेगा। लॉग सॉल्ट की कॉन्सेंट्रेशन क्या हो जाएगी, माइनस एक्स, ऑब्वियस है सर सॉल्ट की कॉन्सेंट्रेशन कम कर देगा, एसिड की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा देगा। सिमिलरली स्ट्रॉन्ग एसिड के बदले स्ट्रॉन्ग बेस ले लोगे तो स्ट्रॉन्ग बेस क्या करेगा, अगर इसी के अंदर अगर इसी के अंदर मैं ये केस लेके बैठा हूँ, अगर किसी ने बोला कि नहीं सर एक काम कीजिए, एक काम कीजिए, केस टू ले लीजिए, केस टू ले लीजिए, अगर स्ट्रॉन्ग बेस से एज एडेड, स्ट्रॉन्ग बेस को अगर ऐड कर देता हूँ, स्ट्रॉन्ग बेस को अगर ऐड करूंगा तो सर यहाँ पे पीएच क्या होगा, के ए प्लस लॉग, सर अब की बार एसिड रिएक्ट होगा तो उसकी कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाएगी और एसिड की कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाएगी, सॉल्ट की कॉन्सेंट्रेशन क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। एक्स से बढ़े चाहे वाई से बढ़े, जो भी होगा यही बफर होता है पक्का। तो बफर सॉल्यूशन में ये सब चीजें हैं। जैसे ही बफर होता है उसके बाद हमारी लाइफ में आता है कौन सा, salt hydrolysis. Direct direct buffer के ऊपर इस साल का भी क्वेश्चन है, वीक एसिड वीक बेस का भी क्वेश्चन इस साल का है, तो ध्यान रखना जो फॉर्मूलाज पढ़ लिए उसी के ऊपर क्वेश्चंस मिलेंगे। बफर सॉल्यूशन के बाद मेरी जिंदगी में आता है सॉल्ट हाइड्रोलिसिस। सॉल्ट हाइड्रोलिसिस में क्या होता है, जो वीकर पार्ट होता है वो कहाँ चला जाता है, याद ना, सॉल्ट हाइड्रोलिसिस मतलब weaker part of salt, weaker part कहाँ जाता है, of salt undergoes hydrolysis, weaker part of salt undergoes hydrolysis. अगर बात करें तो हाइड्रोलिसिस में वो जाता है जो वीकर पार्ट। मेरे पास चार टाइप के सॉल्ट मिल जाएंगे, strong acid plus strong base. Sir इसके अंदर कोई वीकर पार्ट नहीं है तो सर इसके अंदर कोई हाइड्रोलिसिस नहीं होती है, दोनों एसिड भी स्ट्रांग है बेस भी स्ट्रांग है, तो इसके केस में नो हाइड्रोलिसिस, कोई हाइड्रोलिसिस नहीं होगी, कोई हाइड्रोलिसिस नहीं होगी, और इसीलिए इसका पीएच किसके इक्वल आता है, सेवन के इक्वल आता है। सर अगर मैं बात करूं स्ट्रॉन्ग एसिड और अगर वीक बेस ले लेता हूं, अगर एक भी पोर्शन वीक बेस हुआ तो इसके केस में क्या होने वाला है सर, इसमें कौन बेस पार्ट है, बेस वाला वीकर पार्ट है सर, स्ट्रॉन्ग एसिड किसी सॉल्ट में, किसी भी सॉल्ट में याद रखना ये किसका पार्ट है, बेस का। कटायन जो होता है वो किसका पार्ट होता है, बेस का, किसी भी सॉल्ट में। और जो एनायन होता है वो किसका पार्ट होता है, एसिड का। वो किसका पार्ट होता है, एसिड का। यहाँ कौन सा पार्ट वीकर है सर, कटायन का। तो मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पे किसकी हाइड्रोलिसिस होगी, कटायनिक हाइड्रोलिसिस होगी। यहाँ पे किसकी हाइड्रोलिसिस होगी, कटायनिक हाइड्रोलिसिस होगी। और इसका पीएच जो होगा वो क्या आ जाएगा सर, लेस देन सेवन। क्यों? क्योंकि सर स्ट्रॉन्ग एसिड का पार्ट क्या है, ज्यादा डोमिनेट कर रहा है। स्ट्रॉन्ग एसिड का पार्ट क्या कर रहा है, ज्यादा डोमिनेट कर रहा है। अगर मैं बोलूं वीक एसिड है और स्ट्रॉन्ग बेस है, वीक एसिड है और अगर स्ट्रॉन्ग बेस है, इस केस में सर कौन सा पार्ट वीक है, एसिड का। तो एसिड का पार्ट कौन सा होता है, एनायनिक हाइड्रोलिसिस। यहां पे क्या आ जाएगा, एनायनिक हाइड्रोलिसिस। और यहाँ पे एक चीज फिक्स्ड हो जाएगी, एक चीज फिक्स्ड हो जाएगी कि इसका पीएच जो होगा वो ग्रेटर देन क्या आ जाएगा, seven. And the last one, अगर मैं लास्ट वन के बारे में बात करूं कि सर एक सॉल्ट ऐसा भी होगा जिसमें दोनों पोर्शन वीक होंगे, तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि both cationic as well as anionic, both cationic and anionic hydrolysis, दोनों टाइप की हाइड्रोलिसिस होने वाली है, इसके दोनों टाइप की हाइड्रोलिसिस होने वाली है और इसका पीएच दोनों पे डिपेंड करेगा।
पक्का। तो चार टाइप के सॉल्ट, जो वीकर पार्ट होगा वो हाइड्रोलिसिस करेगा। इसका पीएच हमेशा फिक्स्ड है, इस दोनों, इन तीनों का पीएच अब हमें देखना है। यहाँ पे दो तीन चीजें आएंगी सॉल्ट हाइड्रोलिसिस में, इसको बोलते हैं डिग्री ऑफ हाइड्रोलिसिस। सर जैसे डिग्री ऑफ डिसोसिएशन था वैसे ही डिग्री ऑफ हाइड्रोलिसिस आ जाएगा। और सॉल्ट के केस में हम लोग एक टर्म लेके आएंगे K H, that is known as hydrolysis constant. ये भी क्या है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट ही है, लेकिन हाँ ये हाइड्रोलिसिस कांस्टेंट के नाम से जाना जाएगा। पक्का। अब सर तीन टाइप के सॉल्ट होंगे, तीन टाइप के सॉल्ट होंगे, तीनों को एक एक करके देखते हैं और उनके फॉर्मूलाज देखते हैं, चीजों को रिलेट करते हैं, देखते हैं क्या क्या दिखता है। सर अगर मैं बोलता हूं वीक एसिड है और स्ट्रॉन्ग बेस का सॉल्ट है, सर यहाँ पे अगर मैं बोलता हूं कि सर स्ट्रॉन्ग एसिड है और वीक बेस का सॉल्ट है, और अगर मैं बोलता हूं कि सर दोनों ही वीक हैं, weak acid plus weak base, इन दोनों का ही सॉल्ट है, तो यहां ध्यान से देखना आप क्या क्या होने वाला है। सर वीक एसिड का पार्ट क्या होगा, ए माइनस होगा, वो हाइड्रोलिसिस में जाएगा और सर वो क्या बना देगा, H A plus O H minus. Sir यहाँ पे concentration C zero zero, C minus C H, C H, C H. Sir यहाँ पे के एच की वैल्यू जो आती है C H square one minus H. Applying, applying Ostwald dilution law, Ostwald dilution law क्या बोलता है कि सर ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ के हिसाब से देखोगे तो सर ये क्या बोलता है कि अल्फा, या अल्फा ना लिख के क्या लिख दूं, एच की वैल्यू लेस देन 5% हो तो के एच की वैल्यू क्या हो जाएगी, सी एच स्क्वायर, और यहाँ से एच की वैल्यू क्या आ जाएगी, के एच बाई। सर के एच को निकालना है तो यहाँ पे जो भी वीकर पार्ट है उससे इससे भी निकाल सकते हैं। इसका जो पीएच निकालने की कोशिश करेंगे तो पीएच निकल के आ जाता है सर वीक एसिड है seven plus one by two P K A plus log आ जाएगा। सर इसका पीएच का फॉर्मूला ये। सर के एच की वैल्यू ये भी आ जाएगी, के एच की वैल्यू वीकर पार्ट को डिवाइड करके निकाल दो, या फिर के एच की वैल्यू इससे भी आ जाएगी। ये अगर आता है तो इसी का जुड़वा भाई ये है। सर यहाँ पे सर वीकर पार्ट कौन सा होगा, वीकर पार्ट कौन सा होगा, तो वीकर पार्ट सर बेस का होगा, और ये क्या बना देता है बी ओ एच और प्लस एच प्लस। सर ये सी जीरो जीरो, पानी का कॉन्सेंट्रेशन नहीं लेना है, पानी का कॉन्सेंट्रेशन हमेशा 1 लेना है। अगेन के एच क्या हो गया, C H square one minus H. Again applying Ostwald dilution law, applying Ostwald dilution law. Sir ये सारे फॉर्मूलाज बस लिख लो और ट्राई करो सर, इस चैप्टर के क्वेश्चन सिर्फ फॉर्मूला बेस्ड होते हैं। अगर h लेस देन 5% है तो उस केस में h अगर लेस देन 5% है तो के एच की वैल्यू क्या हो जाएगी, सी एच स्क्वायर, और h की वैल्यू क्या हो जाएगी, under root K H by सर के एच की वैल्यू क्या हो जाएगी, सी एच स्क्वायर। सर यहाँ से देख लो एच की वैल्यू आ गई, यहाँ पे कौन सा पार्ट वीकर है सर, यहाँ पे कौन सा पार्ट वीकर है सर, बेस का पार्ट वीकर है, तो के एच की वैल्यू के डब्ल्यू बाई के बी हो जाएगी। और यहाँ पे पी एच की वैल्यू जो होगी seven minus one by two P K P K B plus क्या आ जाएगा लॉग सी, तो ये आ जाना शुरू हो पक्का। तो ये छोटी छोटी चीज, अगर यहाँ वीक एसिड वीक बेस है, दोनों पार्ट हाइड्रोलाइसिस करेंगे, ए माइनस होगा बी प्लस होगा, और यहाँ पे एच टू ओ के साथ रिएक्शन करेंगे, ये क्या बना देगा एच ए, और ये क्या बना देगा बी ओ। यहाँ C C zero zero, C minus C H, यहाँ सी माइनस सी, यहाँ सी एच, और यहाँ यहाँ पे के एच निकालने जाओगे एच स्क्वायर और क्या आ जाएगा एच स्क्वायर और क्या आ जाएगा, आ, क्या आ जाएगा वन माइनस एच का होल स्क्वायर आ जाएगा। सर यहाँ पे अब ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लगाओ, लगाओ चाहे ना लगाओ, यहाँ एच की वैल्यू जो होती है under root K H upon under root K H plus one हो जाएगी। और के एच की वैल्यू निकालना चाहो तो के डब्ल्यू, यहाँ दोनों पार्ट वीकर हैं तो के प्लस के बी, और यहाँ पे पी एच निकालने जाओगे तो seven plus one by two P K A minus क्या आ जाएगा पी के बी आ जाएगा। तो सर इसका पी एच भी आप निकाल सकते हैं। तो ऐसे ऐसे करके क्वेश्चंस करते रहिए। तीन है, तीनों के केस में सर तीन ही सॉल्ट मिलेंगे और इन्हीं तीनों सॉल्ट को हमें देखना है। सर विद इन टाइम आप इसको देख सकते हो, पक्का हो जाएगा सर। फिर किसने बोला एक काम और कर सकते हैं सर, एक काम और कर सकते हैं, सॉल्ट हाइड्रोलिसिस हो गया, सॉल्ट हाइड्रोलिसिस हो गया, अब इसी के जस्ट बाद देखते हैं तो हमारी लाइफ में कौन आता है, सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट। और यही हमारा लास्ट टॉपिक हो जाता है ionic equilibrium का। ionic equilibrium का सबसे लास्ट टॉपिक यही बनना शुरू हो जाता है। सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट क्या है सर, दो टाइप के, तीन टाइप के सॉल्ट्स होते हैं। सॉल्ट्स होते हैं, एक होते हैं सॉल्युबल सॉल्ट। सॉल्युबल सॉल्ट मतलब जाते ही डिसोसिएट कर जाए। सॉल्युबल सॉल्ट मतलब जिनका कॉन्सेंट्रेशन, जिनकी सॉल्युबिलिटी के बारे में बात करेंगे तो सॉल्युबिलिटी क्या होगी sir, greater than 0.1 M. Sir एक होता है, सर एक होता है स्लाइटली सॉल्युबल, एक होते हैं स्लाइटली सॉल्युबल, और एक होते हैं स्लाइटली सॉल्युबल, एक होते हैं स्प्रिंगली सॉल्युबल, एक होते हैं स्प्रिंगली सॉल्युबल, एक स्लाइटली सॉल्युबल और एक होते हैं स्प्रिंगली सॉल्युबल। सर ये दोनों में अपने पास सॉल्ट में ये देख लो अपने पास सॉल्युबिलिटी इसमें कहाँ से कहाँ फ्लक्चुएट करेगी, 0.1 एम से, इसमें 0.1 एम से सॉल्युबिलिटी ज़्यादा होगी, और सॉरी zero point zero point zero one M से ज़्यादा होगी सॉल्युबिलिटी, और किसके बीच में होगी सर ये देख लो अपने पास लेस देन 0.1 एम। सर इसमें क्या होगी सर, सॉल्युबिलिटी उससे भी कम आ जाएगी, solubility is less than 0.0। Sir जो स्प्रिंगली सॉल्युबल सॉल्ट होते हैं ना, उन्हीं के अंदर क्या आता है, एक अपने पास सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट आता है। सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट को हम लोग लिख देते हैं K S P. K S P is nothing, कोई भी सॉल्ट है, अगर कोई भी सॉल्ट है स्प्रिंगली सॉल्युबल, AgCl है, तो सर इसके केस में सर ये पानी में डिसॉल्व होगा, Ag प्लस बनाएगा, Cl माइनस बनाएगा। याद रखना एक कॉन्सेप्ट सर, इसकी सॉल्युबिलिटी अगर S है, इसकी सॉल्युबिलिटी S है, सॉल्युबिलिटी हमेशा always in moles per litre, Always in moles per litre. Exam hall में सर ये ध्यान रखना, सामने वाला सॉल्युबिलिटी ग्राम पर लीटर में भी दे सकता है। KSP is nothing, KSP is nothing, इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, एजी प्लस होगा, इधर क्या हो जाएगा Cl minus and that will be S square. KSP क्या है सर? इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है किसी सॉल्ट का, किसी सॉल्ट का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है ये, ये किसका है? इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है for saturated solution, saturated solution, saturated solution का ये इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लिख रहे हैं, ठीक है। तो केएसपीएस कोई भी सॉल्ट हो, मान लो A two B three salt है ना, A two B three salt है तो ये डिसोसिएट हो जाएगा ए प्लस थ्री में टू प्लस बी माइनस टू में थ्री। सर इसकी सॉल्युबिलिटी टू एस, इसकी solubility three S, K S P क्या आ जाएगा? तो सर ए प्लस थ्री का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट जैसे लिखते थे वैसे ही लिख दो, बी माइनस टू का क्यूब, बी माइनस टू का cube divide, sir divide by क्यों लिख रहा हूँ सर, के एस पी क्या आ जाएगा? टू एस की पावर सर टू और थ्री एस की पावर क्या आ जाएगी थ्री। सॉल्व करते रहो, बस याद रखना सॉल्युबिलिटी हमेशा किस में लेना है, मोल्स पर लीटर में। एग्जाम हॉल में ग्राम पर लीटर दिया हो चाहे किसी और टर्म में दिया हो, उसको कन्वर्ट करो मोल्स पर लीटर में। सॉल्युबिलिटी डिफाइंड ही मोल्स पर लीटर के लिए होती है। सॉल्युबिलिटी पता है तो आप इससे बहुत सारी चीजें निकाल लोगे। सर कोई भी सॉल्ट होगा, मान लो A X B Y salt करके दिया होगा ना, तो भी टेंशन नहीं लेनी है। ए प्लस वाई और बी पे क्या ले लो, माइनस एक्स, यहाँ एक्स हो गया, ये वाई हो गया, इसकी सॉल्युबिलिटी एक्स एस, इसकी solubility Y S, K S P क्या हो जाएगा? तो सर ए प्लस वाई की पावर, ए प्लस वाई की पावर एक्स और बी माइनस एक्स की पावर वाई, सर ये क्या हो जाएगा, एक्स एस की पावर एक्स और वाई एस की पावर सर क्या आ जाएगा वाई। सर के एस पी सॉल्व करते रहो। तो ये छोटी छोटी चीज़ें होंगी के एस पी से। के एस पी से बहुत सारी चीज़ें, एक और चीज़ आ जाती है, जस्ट आपको एग्जाम्पल की तरह याद दिला रहा हूं, आप एक चीज़ और याद करना, आपने क्यूसी और केसी किया था, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट और रिएक्शन कोशिएंट के बीच में डिफरेंस जानते थे। सर आयनिक प्रोडक्ट भी सेम चीज होता है, ionic product is same thing. Ionic product, मान लो मैं सॉल्ट ले रहा हूं ना AgCl, AgCl का आयनिक प्रोडक्ट लोगे तो भी सेम फॉर्मूला आएगा। आयनिक प्रोडक्ट लोगे, इसका आयनिक प्रोडक्ट लो, ionic product of AgCl, पता है इसका फॉर्मूला भी सेम आएगा, Ag plus का कॉन्सेंट्रेशन और क्या आ जाएगा Cl minus का कॉन्सेंट्रेशन। आयनिक प्रोडक्ट का सर क्या आ जाएगा, फॉर्मूला सेम आएगा, लेकिन it is defined for, it is defined at any moment of reaction, defined at any moment of reaction. जैसे रिएक्शन कोशिएंट था ना वैसे ही होगा, एनी मोमेंट ऑफ रिएक्शन ये डिफाइंड होगा। लेकिन अगर केएसपी ऑफ एजीसीएल लेते हो, केएसपी ऑफ एजीसीएल लेते हो, फॉर्मूला तो सेम है, फॉर्मूला तो सेम है, लेकिन सर इसके लिए ये डिफाइंड कहाँ होता है, डिफाइंड ओनली एट इक्विलिब्रियम। सिर्फ और सिर्फ कहाँ डिफाइंड होगा, इक्विलिब्रियम पे डिफाइंड होगा। तो सर केएसपी यहाँ पे डिफाइंड होता है।
मतलब दो चीजें हैं जिनका फॉर्मूला ऑलमोस्ट इक्वल इक्वल है। आयनिक प्रोडक्ट किसी मोमेंट ऑफ टाइम पे निकाल सकते हो, केएसपी कब निकालोगे, जब इक्विलिब्रियम दिया होगा। तो सर इसको यूज करते हैं हम लोग क्या करते हैं, अगर आयनिक प्रोडक्ट, अगर ionic product greater than KSP है, मतलब सर रिएक्शन में प्रेसिपिटेशन होगा ही होगा, आयंस ज्यादा बन गए हैं, प्रेसिपिटेशन तो होगा ही होगा, सर प्रेसिपिटेशन ऑकर्स। अगर आयनिक प्रोडक्ट, अगर ionic product is equals to KSP हो गया, मतलब सर रिएक्शन या सॉल्यूशन कहाँ है, इक्विलिब्रियम में है, या फिर हम बोल देते हैं कि सैचुरेट हो चुका है, सॉल्यूशन क्या हो चुका है, सैचुरेटेड सॉल्यूशन में है, सैचुरेटेड सॉल्यूशन में है, ये आयनिक प्रोडक्ट इसमें कन्वर्ट हो गया। अगर ionic product, ionic product less than KSP हो गया, अगर ionic product less than KSP हो गया तो इसका मतलब सॉल्यूशन अभी अनसैचुरेटेड है, अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन। सर अभी प्रेसिपिटेशन कब स्टार्ट होगा, जब ionic product greater than KSP होना शुरू हो जाएगा, ionic product greater than KSP होना शुरू हो जाएगा। तो आयनिक प्रोडक्ट देख लो, आयनिक प्रोडक्ट के अंदर चीजें देख लो, ये सारी चीजें आप देख सकते हो अपने पास आयनिक प्रोडक्ट। उसके बाद अगर कॉमन आयन इफेक्ट लगाना चाहो, कॉमन आयन इफेक्ट लगाना चाहो तो कॉमन आयन इफेक्ट अपने पास याद रखना सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट में भी लगा सकते हो, सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट में भी आप लगा सकते हो कॉमन आयन इफेक्ट। और वो कैसा होता है सर देखो ना, अगर फिर से बात करें, अगर AgCl खुद ही डिसोसिएट करता तो सर इसका सॉल्युबिलिटी क्या होती, Ag plus Cl minus, इसकी सॉल्युबिलिटी S और S होती, केएसपी क्या हो जाता, S स्क्वायर हो जाता। लेकिन अगर मैं क्वेश्चन में ये लिख दूं AgCl in presence of, AgCl in presence of 0.1 M HCl, तो सर यहाँ पे देख लो HCl के कारण पहले ही HCl strong acid है, पहले ही क्या हो जाएगा, Cl माइनस की कॉन्सेंट्रेशन पहले से ही क्या हो जाएगी, ज़्यादा। AgCl बेचारा अब डिसोसिएट करने जाएगा तो Ag प्लस हो गया, Cl माइनस हो गया, जैसे ही डिसोसिएट करने जाएगा इसकी सॉल्युबिलिटी S डैश ले लेता हूं। S डैश क्यों लिया, क्योंकि सर याद रखना कॉमन आयन इफेक्ट के कारण because of Le Chatelier's reaction किधर की तरफ मूव करना शुरू कर देता है, बैकवर्ड। तो sir S dash plus zero point one, ये कितना ले लेते हैं हम लोग, 0.1, और यहाँ पे केएसपी के फॉर्मूले में क्या आ जाएगा, S डैश इंटू 0.1, और इसीलिए सॉल्युबिलिटी जो आएगी वो क्या आ जाएगी, केएसपी अपॉन 0.1। मतलब सॉल्युबिलिटी नॉर्मल केस में क्या आती सर, सॉल्युबिलिटी नॉर्मल केस में क्या आती, अंडर रूट के एस पी आती, सॉल्युबिलिटी अंडर रूट के एस पी आती। इसकी value S value, S dash की वैल्यू हमेशा क्या आएगी, एस की वैल्यू ग्रेटर आएगी एस डैश से। Because of common ion effect हमेशा सॉल्युबिलिटी हो चाहे डिग्री ऑफ डिसोसिएशन हो, हर एक चीज क्या होती है, डिक्रीज करती है, हर एक चीज क्या होती है, डिक्रीज करती है। Because of common ion effect हर एक एसिड भी, because of common ion effect, देखो ना अपने पास अगर मैं एसिड्स के बारे में बात करूं तो यहाँ पे पॉलीप्रोटिक एसिड्स जो होते हैं, पॉलीप्रोटिक एसिड्स जो होते हैं, जैसे तुम्हारे पास एच टू एस ओ फोर है, एच टू एस ओ फोर पहली बार डिसोसिएट होता है ना, पहली बार जब डिसोसिएट होगा तो सर इसकी अगर मैं बोलता हूं यहाँ पे sir alpha C minus C alpha, यहाँ सी अल्फा और यहाँ सी अल्फा, यही बंदा H S O four minus अगर डिसोसिएट होने जाएगा तो सर ये भी क्या होगा, अब की बार S O four two minus, यहाँ पे अल्फा डैश अल्फा डैश ये क्या हो जाएगा, C alpha minus alpha dash अगर लेता हूं यहाँ पे इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट देखोगे तो सर ये अगर हाई आएगा के वन हो गया, इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के वन, यहाँ क्या ले लेता हूँ के टू, यहाँ पे अल्फा डैश लेता हूँ। याद रखना alpha is always greater than alpha dash, क्यों? क्योंकि H प्लस यहाँ भी कॉमन है यहाँ भी कॉमन है। तो sir alpha degree of dissociation ज्यादा होगा, even K one is always greater than K two, K one भी ज्यादा हो जाएगा के टू के। इसीलिए कोई भी पॉलीप्रोटिक एसिड भी होता है ना, वो पहला H प्लस जल्दी देता है, पहला H प्लस जल्दी दे देगा, लेकिन दूसरा तीसरा चौथा H प्लस बहुत स्लो स्लो दे रहा होगा। इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि यार जब कॉमन आयन इफेक्ट आ जाए ना, आंख बंद करके चाहे डिग्री ऑफ डिसोसिएशन हो चाहे सॉल्युबिलिटी हो, हर एक चीज क्या करनी है, डिक्रीज कर देनी है। चाहे वो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन हो चाहे सॉल्युबिलिटी हो, हर एक चीज क्या करनी है, डिसोसिएट करनी है। तो सर अपने पास सारा का सारा ionic equilibrium में हम लोगों ने बेसिक पांच चीजें देख ली हैं, बेसिक पांच चीजें देख ली हैं, एसिड बेस की थ्योरी, पीएच के बहुत सारे केसेस, पीएच के अंदर weak acid weak base, solubility product, sir ionic product, उसके बाद हमने बफर सॉल्यूशन, सॉल्ट की हाइड्रोलिसिस, इन सब की चीजें देख रखी हैं हम लोगों ने। सॉल्ट हाइड्रोलिसिस देख लिया है, बफर सॉल्यूशन, सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट देख लिया है, आयनिक प्रोडक्ट देख लिया है। तो ये सारा चैप्टर आपके लिए नट शेल में बोलते हैं ना, एक घंटे के अंदर हमने रिवाइज करके इसको कंप्रेस करके सारे फॉर्मूलाज आपके सामने रख दिए हैं। फिर भी अगर अब इसके बाद आपको क्या करना है, पी वाई क्यूज करने हैं एंड एफ वाई क्यूज करने हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और फ्यूचर के आने वाले क्वेश्चंस आप आसानी से कर सकते हो। बस करना क्या है, प्रैक्टिस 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 करते रहिए। एक दिन में आप परफेक्ट तो नहीं बन पाएंगे, एक दिन में एक बात याद रखिएगा, प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट, लेकिन वो एक दिन में नहीं होता। प्रैक्टिस आपको ना इंप्रूवमेंट देता है। आप आज प्रैक्टिस करेंगे थोड़ा इंप्रूव होगा आपके अंदर, आप कल प्रैक्टिस करेंगे और तो और थोड़ा इंप्रूवमेंट होगा, उसके बाद प्रैक्टिस करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, इंप्रूवमेंट इंप्रूवमेंट होता जाएगा और एक टाइम आएगा जब आप परफेक्शन को पार कर चुके हो। एक टाइम आएगा जब आप इन वीडियोस को जब देख रहे होंगे दोबारा तिबारा तो आपको सर सब कुछ याद आता जाएगा कि हाँ हाँ सर होता है ना। उसके बाद आप आवाज बंद कर देंगे, बोलेंगे अरे सर की आवाज ना मैं बेटर है, मैं खुद ही सोचता हूँ ये सारी चीजें। आप सब कुछ रिवाइज कर लेंगे पक्का। तो आई होप सबको ये चैप्टर क्लियर हो चुका है। हमारा केमिकल इक्विलिब्रियम और ionic equilibrium हमारा कंप्लीट हो रखा है, ठीक है। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए ओके, बाय बाय, टाटा।